गुर्णारी चुडर्ण्स हमारी आज की अक्टिविटी है फ्लावर मेकिंग अक्टिविटी आज मैं आपको फ्लावर बताऊंगे कैसे बता बनाते हैं उसके लिए में क्या मटीरियल चाहिए वन पेपर एंड ग्लू पेपर आप कोई भी साइस का ले सकते हैं क्योंकि हमें तो यह सर्कल मैंने पहले से हिसमें प्योक कट करने इसका मैंने पेपर लिया था और इसके के मैंने इस सब्लावर की लिए 4 च मैंने सब्तवित हैं छूक्रीय वह से सब्लेगे接 Ethan programme के लिए ह्वाए 15 आपको असब 1 सब्ली अब क्या सब्मादा की आपको 20 उखे गया अंप कैसे हमें इसको स्पेटल्स बनाने हैं वो मैं आपको बता देती हूं यह हमने सरकल लिया ऐसे सरकल को हम ऐसे हाफ से फोल्ड कर लेंगे पूरा ऐसे उपर मिलाके यह देखिए यह हमारा सरकल था then इसको मैंने ऐसे half से पूरे ऐसे fold कर दिया है then right to left यह देखिए यह ऐसे आ गिया है हमारे पास circle को half fold किया then ऐसे इधर side से यह ऐसे लिया and then ऐसे fold कर दिया तो यह हमारे पास आया है ऐसा shape आया है अब हम इस को इस shape को one जो fold था इसको हम ऐसे open कर देंगे और जो यह हमारी center line हमें दिखाई दे रही है इसके एक corner को लेके यहां तक हम इसको sorry यह देखिए यह हमने circle लिया था ऐसे इसको fold किया था वापस हम इसको इधर से fold करेंगे यह ऐसे लेंगे then इधर से हम इसको ऐसे fold करेंगे और इसको ऐसे ही हम वापस open कर देंगे और यही से इसको जो यह हमारी line दिखाई दे रही है center line इस तक हम half तक ऐसे fold करेंगे यह देखिए यह आपको दिख रहा है आपने यह जो ऐसे हमने किया था यहां जो हमारा center आया था इसका circle के यह जो center दिख रहा है हमें इस line तक हम यहां से पकड़ेंगे और यहां तक इस corner को ऐसे fold कर देंगे तो यह shape हमारे पास आजाएगी then अब हमें क्या करना इसको ऐसे ही पकड़ना है और जो यह corner हमें इधर वाला जो corner दिखाई दे रहा है उसका one layer लेंगे हम इधर two layers हैं क्योंकि हमने circle को fold किया हुआ है तो हम one layer लेके पीछे की side इसको हम ऐसे fold कर देंगे यह देखिए यह समझा रहा है आपको मैं एक बार अगेन दूसरी पैटल को बना के बताती हूं कि कैसे इसको fold करना है वन पैटल यह circle है हमारा इसको हमने half fold कर लिए up side में ऐसे यह half fold हो गया हमारा फिर हम इसको ऐसे वापस हमने इसको ऐसे fold किया अब इस fold को हम खोलेंगे ऐसे open करेंगे और इसका इसी corner को पकड़के जो center line है वहां तक हम ऐसे पैटल को ऐसे मिला देंगे यह देखिए कैसे हम इसको यहां से इसी line से पूरा यह line हमें पूरी ऐसे सीधी मिलानी है ऐसे करके तो यह shape हमारे पास ऐसे आएगा अब हमें क्या करना है यह जो हमारा अब यह जो ऐसे दिख रहा है इसको में ऐसे ही रखना है और यहां से हम इसकी layer open करेंगे देखिए जैसे हमारा ऐसे रखा हुआ है इसकी layer आप ऐसे open कि फोल्ड कर देंगे तो आपके पास यह ऐसे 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 बटल आजाएगा अब हमें क्यायोब की आपको समझ आ गई होगी पैटल में कैसे फोल्ड करनी है